नमस्कार विद्यार दिमित्रों आजे एक कंप्यूटर सब्जेक्ट ने अंदर आपने बीजू चेप्टर स्टार्ट करवा जी रहाए छी जेनू नाम चे विंडोज नो परी चै तो सवक्रतम आपने ओपरेटिंग सिस्टम में ते समझ सूँ कंप्यूटर नू संचालेन करवा माटे जरूरी प्रोग्राम निश्रेणी ने ओपरेटिंग सिस्टम कहे छे कंप्यूटर स्वीचोन करवा थी मांडी ने स्वीच ओफ करी है त्या सुदी कंप्यूटर उपर जे देखरेकने नियंत्रों करे छे इजे परीबढ छे एन ओपरेटिंग सिस्टम कहे वाय छे आउट्पूट आपवा माटे कंप्यूटर प्रोग्राम मुझब डेटा प्रोसेस करे छे कोई पन डेटा प्रोसेस करवा माटे कंप्यूटर ने हार्डवेर अने सोप्ट्वेर एबने नी जरूर करे छे पड़ कंप्यूटर नुँ खरेकर संचालन करवा माटे ओप्रेटिंग सिस्टम नी जरूर पड़े छे तम्मी जे डेटा कंप्यूटर नी अंदर इनपूट करो छो एनने आउट्पूट बनावा माटे कंप्यूटर एनने जे रित्न प्रोग्राम आपेलो हो छे यह मुझे अभी प्रोसेस करें छे कोईपन डेटा प्रोसेस करवा माटे एनने बे वस्तू नी जरूर पड़े छे एमाँ एक चे हार्डवेर आने बीजू चे सौप्ट्वेर तो आपने साउती पेला ए खबर होवी जो है कि हार्डवेर इनले सुँ तो हार्डवेर इतले जने आपने अडी सके एमाँ गलेवों जे भाग छे möchte ने हमाँ तो सौप्ट्वेर एल्यर सूं तो कि अप्रेटिंग सिस्टमी आउट बने तो तो नहीं, तो नहीं बना तो श्याहत expedition कहों। ओपरेटिंग सिस्टम चे इकोंप्यूटर नो आतमा चे इन्पूट डिवाइस पासेती डेटा मेड़ोया पची CPU ते डेटा मेमरी ने मोकले चे पची CPU मेमरी पासेती डेटा मेड़ोई और आउटपूट त्यार करवा माटे एन आउपरी प्रोसेस करे चे स्टोर करवा माटे आउटपूट फरी पासे मेमरी ने मोकला पची अने पची CPU मेमरी माती मैंतीն आउटपूट डिवाइस के स्टोरेज डिवाइस ने मोकला माटे ज़रूरी सुच शुकनावी आपे चे तमें जेवो डेटा इन्पूट कर सो एटले साउती पेला CPU मेड़ा होसे डेटा ने त्यार बाद इम मेमरी युनिट ने मोकल से त्यार थी फरी पाचो ते मेड़ुई आने आउटपूट त्यार करवा माटे ने ज़रूरी प्रोसेस करवानी हा से इस परोसेस कर से त्यार पाची इने स्टोर करवा माटे फरी पाचो मेड़ी मेमरी मां मुख से झार पाची जो तक मने इस मात्रा मोनीटर माज आउटपूट जो होँसे तो यी रिच नी वेवस्था कर से अन्य जो प्रिंटर मा थी तमने आउटपूट नी प्रिंट काट विया से तो यी मुझब नई कमांड आप से तो आप बद्धूच कारे जे छे ए ओपरेटिंग सिस्टम करतू होए छे कम्प्यूटर ना समगर कारे नो नियंतरन सीपीउ करे छे तो सीपीउ नो पूरू नाम आपने हवे ख्याल होई जोई सेंटरल प्रोसेसिंग यूनिट परंतु सीपीउ ने खबर क्या थी पड़े कि सुन करवानू छे किया रे करवानूutsे और के वी रित करवानू усп सीपीउ ने कोई मगस्ट तो च्ये नि तेने خबर पढ़ से के आ काम आरीत ना करवानूँ छे कया समय करवानू छे कोंर कर से आ काम बरवर तो सीपीउ न तेना कारे करवा माटे मदद करता विश्यस प्रोग्राम होए छे कम्प्यूटर नुँ संच्यालन करवा माटे उप्योग मा लेवाता आवा प्रोग्राम निश्रेणी ने ओपरेटिंग सिस्टम कैवाय छे हवे आपने जे पोईट समझवा जही रहा छें इचे यूजर इंटरफेस कम्प्यूटर नुँ उप्योग करनार हार्डवेर अने सोप्टवेर द्वारा कम्प्यूटर पासे थी कार्यर लई शक्ये छे आ मादे हमने यूजर इंटरफेस कहे छे यूजर इंटरफेस ना बे प्रकार छे यहां पेलो प्रकार छे कमान्ड लाइन इंटरफेस और बीजो छे ग्राफीकल उजर इंटरफेस लुख रथम आपने समझी हें कमान्ड लाइन इंटरफेस तुंक माँने C, L, I काईवाए कमांड लाइन इंटर्फेसस मां कंपटरने सुचना आप होँआ माठे लकान आदारीत कमांड टाइप करऊ आप लेज SUPER कवी पां काम कर आप करऊ है कंप्यूटर पास विन करूं कोई कारिया लेओं तो यह ना माठp से यह land कमांड आप होँआ forest saying आजनी तारीक जो भी होए तो यहनो डेट कमांड आप पड़े तमने जो डिरेक्टरी बनाविए तो MKDIR नम नो कमांड आप पड़े तो यहनो मतलब ही थो के आई इंटरफेस नी अंदर तमने कम्प्यूटर साथी जो काम करूँ हो तो यहना दर एक कमांड तमने याद राखवा पड़े तो आई इंटरफेस थोड़ो कारे करवामा अगरो पड़े यहतले के यूजर फ्रेंडल आप प्रक्रिया करीने आउटकूर्ट मेढवा नो होए ते प्रक्रिया नो आ कमांड नी देश करे चे कमांड लाइन इंटरफेस नो उप्योग सरवर न थी कारण के उप्योग करना रे मात्र कमांड नी पर तेने लगता बद्धा नियम हो पन याद राखवा पड़े जो टाइब करवा मा एकाद भूल थे ही जाए तो डी ओ एस यह लगे डोस डीस कॉपरेटिंग सिस्टम ते कमांड समझी शक्तू ना थी आती ते तेने जे कारे करवान होए कयूं होए ते कारे ते ना थी थे ही शक्तू ना थी एडलेज में सरुआत मां कितूं के कमांड लाइ एकाद के थोड़ी भूल थे ही जाए तो एनों डोस जेचे कमप्यूटर नी अंदर डिस्क उपरेटिंग सिस्टम इकमांड ना समझी सके तो तमारूं धारेलूं काम इकम्प्यूटर पासी दी लई सक्तूं न थी नंबर 2 उपर आवेचे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस तुँग माजने जी यू आय कईवाय चे आजकाल बोटा पागना कम्प्यूटर मां ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होय चे आ सिस्टम मा स्क्रीन उपर न चित्रों के ग्राफिक्स पर माउस वोले क्लिक करीने कम्प्यूटर ने सुचनाव आपवाणी होचे आथी graphical user interface मां कम्प्योग करवा माटे तमारे कोईपन जातना कमांड याद राखवा परता नथी कोई पन काम करवा माटे तमारे पसंदगी न टूल्स के कमांड अथवा तेने 17 बटन के स्क्रीन पर न आइकन पर मात्र कलिक करवानू रहे चे तो कमांड लैन इंटरफेस ने ग्राफिकल इूजर इंटरफेस मा तफावत सुझे के कमांड लैन इंटरफेस मा तमने याद राखवा पड़े चे कमांड के डेट माते कई कमांड छे डिरेक्टरी बनावा माते कई कमांड होई चे फाइल बनावा माते कई कमांड होई चे अन्य इन्दर माउस नो कोई जूपयोग होतो न थी जारे ग्राफिकल उजर इंटरफेस कमाइंड लाइन इंटरफेस करता गणू इजी छे एनी इंदर तमने ग्राफिक्स मड़े छे जोवा माटे जिमके आपने डेस्क्टोप आपने बदा जोई हुँच छे जिनी इंदर माई कॉंप्यूटर पची येना बदा नेटवर्क सि डीरेक्टरी बनावी होई तो पण तम्यू ठावा माउस द्वावारा बनावी छे लुप तो GUI छे, ECLI करता है, उप्यों करो आमाँ गणों बदो, इजी छे, एटले हैं यूजर फ्रेंडली पन कैवाँ माँ आवे छे त्यारे तम्हें तम्हें तमारा स्क्रीन पर जे फोटो जोई रहा छो, इडेस्क टोप नो फोटो छे कंप्यूटर नी स्वीच चालू करो आने विंडोस चालू थवा माँटे एले के बूट थवा माँटे थोड़ी सेकंड नी राजो विपड़े जे त्यार बाद आर ओ एम एले के रीड ओनली मेमरी रोम काडे शरू करो माँटे CPU ने कमांड सापे जे अने ते प्रक्रियाने बूटिंग एवा माँटे छे तमे विंडोस नो मुख्य स्क्रीन जो तमारा स्क्रीन उपर रतारे तमे जोई चाको जो एमां सवुती नीचे डाबा खूना उपर स्टार्ट बटन छे एनी उपर डाबी बाजू है तमे जे जोओ छो आईकोंस से जे में वोल्यूम समय तारीक बदूं आप वा मां आवेलू होए छे हुआ अगया आईकोंस रे सुन तो डेस्टोप पर ना ना चित्रों आईकोंस के वा मां आवे छे अलगलग कंप्यूटर ना डेस्टोप पर अलगलग आईकोंस ना सम्मू ओई सके एवुन ज़रूरी न चो तमारा कम्प्यूटर नी अंदर अलग अलग जातना सौप्टवेर आवेला होए तो एन आईकोन्स तमारा कम्प्यूटर करता अलग आवे तमारा कम्प्यूटर माँ Windows माँ दरेक प्रोग्राम माटे एक आईकोन होए चे आइकन नीचे प्रोग्राम नू नाम लखेलू होएचे अपने ख्याल आवे के आर कया प्रोग्राम नू आइकोन छे त्यारवाद टास्क बार डेस्टोप ना नीचे ना भाग मा देखाती आडी पटी ने टास्क बार खैवाम आवेचे टास्क बार नी डाबी बाजुए स्टार्ट बटन आवे उनों है छे विंडोस मां मोटा बागना प्रोग्राम स्टार्ट बटन पर क्लिक करवाती सरू थाई सके जे जैरे तमें स्टार्ट बटन पर क्लिक करशो त्यारे तमने Windows मा विविद प्रोग्राम धरावतूं ओप अप मेनू जोवा मणशे त्यार बाद हवे आपने माउस नो उप्योग समझी Windows ओपरेटिंग सिस्टम माउस बहुच महत्वनो साधन जे मेनू, टूल्स के कमांड, आइकन के बटन, प्रोग्राम, फाइल, फोल्डर वगेरे पसंद करवा माटे माउस नो उप्योग ठाएचे अपने जे वस्तुने सिलेक करवी होए तो आपने माउस ना लेप्ट बटन ती इने सिलेक करता होईचे जो लेप्ट बटन ने बेवार क्लिक करने जडब थी तो इप्रोग्राम ओपन थी जाएचे माउस तेना पर बेके त्रण धरावतुन नानकलू एक साधन छे डाबू माउस बटन वारम वार उप्योग ठाएचे मेनु माथी कोई वस्तू पसंद करवा के स्क्रीन पर चोकस थर्ण नो निर्देश करवा माठी तेना उप्योग ठाएचे अपने माउस थी कोई चोकस जगिया बतावी तो इना एरो द्वार आपने बतावी शक्किएचे कोई प्रोग्राम नो आइकोन आपने पसंद करवा तो आपने पसंद करवा तो आपने पसंद करवा के स्क्रीन पर चोकस थर्ण नो निर्देश करवा माठी तेना उप्योग ठाएचे स्क्रीन पर शोटकट मेनू जवा माटे जमना माउस बटन नो उप्योग ठाएचे जमनू बटन तमें क्लिक करो और तमने एक पोप अप मेनू जवा मड़ी एनी अंदर थी विवीद ओप्शन्स तमने मड़ता आवा चे अप्योग द्वारा तमें फाइल ने एबीसी डीवाइज सोट करी सको चो एसंडिंग डिसंडिंग ओर मां बर बबर नवी डिरेक्टरी बनावी सको चो बनावी सको चो फाइल ने रिनेम करी सको चो अबद्दाज उप्शन तमने माउस ना राइट क्लिक नी अंदर जोव पड़े चे माउस ने माउस पेड पर राखी ने सरकावा मा आवे चे तमें माउस पेड पर माउस पेर आवसो त्यारे स्क्रीन पर एक नानक नुप तीर एले के एरो पड़ तमने फरतो देखा से आ एरो ने माउस पोइंटर कैवा मा आवे चे ज्यारे तमें माउस बटन दबावो त्यारे तमने एक क्लिक नोवाद संबडाये चे आथी माउस बटन दबावानी क्रिया ने क्लिकिंग केवामा आवे छे तो एमा सवती पहला आपने समझी पोइंटिंग एतले सुँ तो आइकन के टूल पर माउस पोइंटर ने मुकूँ तूंक मा कोई पन आइटम पर माउस वडे पोइंट करूँ के निर्देश करूँ बरबर एने पोइंटिंग केवामा आवे छे हवे आपने इसे मजी के क्लिक के लेजूँ माउस बटन ने दबावी ने छोड़ी देऊ एने क्लिक केवाई त्यार बाद आपने जानी लेप्ट क्लिक माउस बटन नू डाबू बटन दबावी ने छोड़ी देऊ बरबर एने लेप्ट क्लिक केवाई लेप्ट इटले डाबू सामान्य रिदे, क्लिक एटले लेप्ट क्लिक कारान के डाबू बटन आपने वारमवार यूज खरता हो यें चीं त्यार बाद आपने समझिए राइट क्लिक युले जम्नी बाजुनी क्लिक माउसनinations जमनु बटन दबावे इने छोड़ी देऊं येने right click एवाए ची आएवेचे double click माउस बटन जड़ब थी बेवार दबावावे बरबर एने double click किवाए I fact double एडले बेवार, बेवार किलीक करवे एने double click किवाए त्यार बाद आएवेचे drag करवें ड्रेगेले गसेड़ूं, गुजराती में एने केवाई, गसलूं, एक जीए एती बिजे ठेकाने, चीज ने वस्तूने, कोई आइकोन ने गसली ने लई जाऊं, एने ड्रेगिंग केवाई, माउस बटन दबावे लूंज राखी ने, माउस ने फेरवूं, अने पची माउस अने छोड़ी देवू, एने ड्रेगिंग केवाई, स्टार्ट मेन उपन करवानी त्राण रीत आपे ली छे, जे माँ एक छे, टास्क बार पर स्टार्ट बटन उपर क्लिक करवानी, बीजा नंबरे आवे छे, कीबोड उपर विंडोज लोगो की दबावो, एटलागे वि प्रेश था से, अने तमें स्टार्ट मेनू ने जोई सक्षो, अतारे तमार स्क्रीन पर तमें जे फोटो जोई रहा छो, इस स्टार्ट बटन प्रेश करवा थी, जे स्टार्ट मेनू उपन थाये छे, इस स्टार्ट मेनू नो फोटो छे, तो एने इंदर डाबी बाजु हो तो यह दो के सफेद कलर ना भाग नी अंदर तमने जे आइकोंस बदा देखाया चे बरबर यह वारमवार जे प्रोग्राम तमने यूज करता हो यह बदा लेप्ट साइड तमने देखा रहे चे बरबर अने जम्नी बाजू नी पेंड चे यह दोक्यूमेंट्स नो फोल्डर होए पिक्चर होए म्यूजिक नी लाइब्रेरी गेम्स नी लाइब्रेरी बरबर कंट्रोल पेंडर होए यह दो नी नी चे शटडाउन बटन आवे यह दाबी बाजू ना भाग मा सफेद कलर मा नी चे सर्च बोक्स आपे लूँ होए छे स्टार्ट मेनूना बे विबाग छे जे माँ चे डाबो विबाग यह लगे डाबी पेंड अन जमन विबाग यह लगे जमनी पेंड तो डाबा विबाग मां में तमने समझाएँ चाता एक वार फरीदी समझाएँ चूँ के मोटो डाबो विबाग वारमवार उपयोग थता अथवा ताजेतर मां यूज थेला प्रोग्राम दर्सावे चे तो ए जोवा माटे ओल प्रोग्राम सुपर क्लिक करो यह तमने ख्याल आवसे के तमारा कंप्यूटर मां केटला प्रोग्राम सावेला चे डाबा विभाग ना नीचे सर्च बोक्स आवेलूं छे, तेमा सर्च माटे ना सब्दो टाइप करीने तमारा कंप्यूटर नी फाइल औने प्रोग्राम तमें सोधी सको छो त्यार बाद आवेजे जम्नों विभाग, एलगे जम्नी बाजुनी पेन तमें वारमबार उप्योग करो छो तेवा विंडोज ना भाग नी लिंक स्टार्ट में नू जम्नों विभाग धर आवे छे जेन यंदर परस्नल फोल्डर आवेला होगे, पजी डॉक्यूमेंट्स नूँ बोटन आवेल लू होग छे पजी प्Иक्चर्ज लाइबरेरी होगे, म्यूजिक लाइबरेरी आवेली होगे, गेम्स लाइबरेरी होगे पचि माय कंप्यूटर नी बटन इन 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 राप्टर में मुजिक राखिवाने के मुझीडेकर लाखई येयरी और पार्टिशन चेहीं चाहिए पजू मैंके प्रिंटर जोड़ायो पोग्गेर साथ रेघ्डेट आपने स्टार्ट मेनू उपर प्रोग्राम आइकन पिन केविरी ते करवा त्यारती आपने समझवानी शरुवात कर्सम। त्यां सुधी गुडबाई and have a nice day.